C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है तीसरी जमात के लिए माहौलियाती साइंस की समई दरसी किताब Aas Pass का सबक तेरह, सफ़ा नंबर सत्तासी। अपने एहसासात में शरीक करना। school से लौटने के बाद घर पर मैं दो लोगों से अपनी सब बात बताना चाहती हूँ। वो मेरी बातें सुनकर सबसे ज़्यादा खुश होते हैं। पहली तो हैं मेरी नानी, वो मेरी बातों को शौक से सुनती हैं। वो school से मेरी वापसी का इंतज़ार करती हैं। उनकी उम्र कुछ ज़्यादा है और उनकी कमर में दर्द रहता है। नानी ऊँचा सुनती हैं और उन्हें दिखाई भी कम देता है। रोज़ सुबह पापा उनको अखबार ज़ोर ज़ोर से पढ़कर सुनाते हैं। नानी अपना बाकी सारा काम खुद करती हैं। अगर कोई उनकी मदद करने की कोशिश करता है तो वो परेशान हो जाती हैं। उन्हें दिखाई भी कम देता है, लेकिन उन्हें सब्ज़ी काटने का बहुत शौक है। कहती हैं कि आजकल के बच्चों को ठीक से सब्ज़ी भी काटनी नहीं आती है। दूसरे हैं मेरे रवि भैया। मैं उन्हें रवि भैया कहती हूँ। वो मेरे वालिदैन को भैया भाभी कहते हैं। हमारा क्या रिश्ता है मैं नहीं जानती, लेकिन वो मेरे बहुत प्यारे भैया हैं। वो मेरे सवालों के जवाब देने को हमेशा तैयार रहते हैं। कभी नहीं कहा बाद में बताऊँगा। रवि भैया college में पढ़ाते हैं। सब बच्चे उनकी इज़्ज़त करते हैं। कुछ तो उनसे पढ़ने के लिए घर भी आते हैं। इस सफ़े की दाईं जानिब रवि भैया की तस्वीर दी गई है। उनकी आँखों पर काले रंग का चश्मा है। उनकी गोद में एक सफ़ेद स्टिक है और ब्रेल लिपि की एक किताब मौजूद है। रवि भैया को गाने सुनने और ड्रामों में हिस्सा लेने, दोस्तों के साथ घूमने और बातें करने का बहुत शौक है। उनमें मज़ाह की अच्छी हिस्स है और वो हम लोगों को खूब हंसाते हैं। सफ़ा नंबर अट्ठासी। भैया जब घर से बाहर जाते हैं तब एक सफ़ेद छड़ी लेकर जाते हैं। उनको घर के अंदर घूमता फिरता देखकर कोई नहीं कह सकता कि उन्हें दिखाई नहीं देता। अगर कोई उन्हें सहारा देने की कोशिश करता है तो वो नाराज़ हो जाते हैं। अगर उन्हें मदद की ज़रूरत होती है तो वो खुद बता देते हैं।
कुछ तलबा रवि भैया के college की किताबें ले जाते हैं और कुछ दिनों बाद किताबों की रिकॉर्डिंग करके उन्हें टेप दे जाते हैं। रवि भैया टेप पर ही उन किताबों को सुनते रहते हैं। भैया के पास मोटे कागज़ की दूसरी कई किताबें हैं, जिनमें बहुत सारे उभरे हुए नुक्ते होते हैं। उन पर हाथ फेरकर वो पढ़ते रहते हैं। भैया को छेड़ने के लिए मैं कभी-कभी उनकी छड़ी रखने की जगह बदल देती हूँ। वो परेशान तो होते हैं, लेकिन नाराज़ नहीं। मैं उनकी प्यारी बहन सीमा जो ठहरी। मैं अभी दरवाजे पर पहुँची ही थी कि भैया बोल पड़े, क्यों सीमा, आज तुम बहुत खुश हो? भैया मुझे ही नहीं, घर के सभी लोगों को उनकी आहट से पहचान लेते हैं। अक्सर ये भी भांप लेते हैं कि मैं खुश हूँ या उदास। भैया, आखिर मैं फुटबॉल टीम में शामिल हो गई। मैंने भैया को अपनी खबर सुनाई। भैया मेरी पीठ थपथपाकर प्यार से बोले, आज से तुम मेरी फुटबॉल कोच हो। सीमा के पापा उसकी नानी को अखबार रोज ज़ोर से पढ़कर सुनाते हैं। तुम बड़ी उम्र वाले लोगों की किस तरह मदद करते हो। जब लोग बूढ़े हो जाते हैं तो उन्हें किस किस्म के मसाइल का सामना करना पड़ता है। रवि भैया बगैर देखे बहुत सारी बातें कैसे जान लेते हैं। कहानियों में बच्चे दिलचस्पी लेते हैं, लिहाजा कहानी के किरदारों की मदद से उनमें हमदर्दी के जज्बात पैदा किए जा सकते हैं। सफ़ा नंबर नवासी। क्या तुम्हें कभी छड़ी की ज़रूरत पड़ी है? कब? क्या तुम बता सकते हो कि तुम्हें छड़ी की ज़रूरत कब पड़ सकती है? हम उन लोगों की मदद कैसे करते हैं जिन्हें नज़र नहीं आता? क्या तुम्हारे ख़ानदान में कोई ऐसा फ़र्द है जो देख, सुन या बोल नहीं सकता? क्या तुम किसी ऐसे आदमी को जानते हो? उनके काम में लोग कैसे उनकी मदद करते हैं? तुमने कहानी में पढ़ा कि रवि भैया देख नहीं सकते, लेकिन वो अपने सारे काम खुद ही करते हैं। वो अलग किस्म की किताबें पढ़ते हैं। ये समझने के लिए वो अपने काम कैसे कर लेते हैं, पहले आँखें बंद करके ये खेल खेलो।
आँख मिचोली। ग्रुप में एक बच्चा अपनी आँखों पर पट्टी बांधे। बाकी बच्चे एक एक करके चुपचाप उस बच्चे के पास आएँ। आँखें बंद किया हुआ बच्चा दूसरों पर हाथ फेरकर उन्हें पहचानने की कोशिश करे। ख्याल रहे कि कोई आवाज़ न करे। ऐसा क्यों? इस तरह बारी-बारी सभी बच्चे अपनी आँखों पर पट्टी बांधें और दूसरे बच्चों को छूकर पहचानने की कोशिश करें। खुद को किसी और के हालात में रखकर हम उसकी मुश्किलात व मसाइल को बेहतर तौर से समझ पाते हैं। सफ़ा नंबर नब्बे। आपस में बात करो और बताओ, कितने बच्चे दूसरों को छूकर पहचान पाए? कितने बच्चे आवाज़ सुनकर दूसरे बच्चों को पहचान पाए? दोनों में से क्या ज़्यादा आसान था? छूकर बताओ कि तुम्हारे मुँह में कितने दांत हैं। क्लास में किसके सबसे ज़्यादा दांत हैं? क्या-क्या चीज़ें तुम सिर्फ़ छूकर पहचान सकते हो? आँख बंद करके बैठो और सुनो कैसी कैसी आवाज़ें सुनाई देती हैं। किन लोगों की आहट से तुम उन्हें पहचान सकते हो? सिर्फ़ सूंघ कर क्या तुम बता सकते हो कि कोई तुम्हारे करीब है? जो लोग देख नहीं सकते, उनके पढ़ने और लिखने का एक ख़ास तरीक़ा है, जिसे ब्रेल कहते हैं। ब्रेल मोटे कागज़ पर किसी नोकीले औज़ार से नुक्ते उभार कर लिखा जाता है। ब्रेल कागज़ के उभरे हुए नुक्तों पर उंगलियाँ फेरकर पढ़ा जाता है। आओ अब देखते हैं कि बगैर देखे किसी शक्ल यानी हवले को पहचानना मुश्किल है या आसान। रेगमाल की एक शीट लो। इस पर मोटे ऊन या सुतली को बांधकर किसी चीज़ का हवला बनाओ। अपने दोस्त को ताकीद करो कि वो आँखें बंद करके इस शीट पर उंगलियाँ फेरे और बताए कि तुमने क्या बनाया है। अपने दोस्त से पूछो कि क्या ये काम आसान था या मुश्किल। अपने दोस्त से कहो कि वो कभी इसी तरह रेगमाल की शीट पर कोई शक्ल बनाए। अब तुम उसे उंगलियों से महसूस करके पहचानो। मोटे कागज़ का एक टुकड़ा लो। उस पर परकार या कील की नोक से किसी खास हवले का खाका बनाते हुए उस पर थोड़ी-थोड़ी दूरी पर छेद करो।
तुम देखोगे कि कागज़ दूसरी तरफ़ से उभरेगा। अब अपने दोस्त से कहो कि वो आँखें बंद करके कागज़ पर हाथ फेरे और बताए कि तुमने क्या बनाया है। ये बताना मुश्किल है ना? सफ़ा नंबर इक्यानवे। उन लोगों के बारे में सोचो जो बगैर देखे पढ़ लेते हैं। आओ ब्रेल के बारे में जानें। तुमने देखा कि रवि भैया एक ख़ास तरह की किताबों को ही पढ़ सकते हैं। ये किताबें कैसे बनी? उनके बारे में सबसे पहले किसने सोचा होगा? आओ इसके बारे में जानें। इस सफ़े पर ब्रेल का एक नमूना दिया गया है, जिसमें अंग्रेज़ी के लफ्ज़ ए से लेकर ई तक हर्फ लिखे गए हैं और उन हर्फों के नीचे ब्रेल लिपि में उन्हें दर्ज किया गया है। लुई ब्रेल फ्रांस का बाशिंदा था। जब वो तीन साल का था, एक दिन अपने वालिद के औजारों से खेल रहा था। अचानक एक नोकीले औजार से उसकी आँख में चोट लग गई। उसकी आँखों की रोशनी चली गई। उसे पढ़ने का बहुत शौक था। उसने हार नहीं मानी। वो पढ़ने लिखने के लिए तरह तरह की तरकीबें सोचता रहता था। आखिरकार उसने छूकर और महसूस करके पढ़ने का एक तरीका ढूंढ लिया। ये बाद में ब्रेल रस्मुल ख़त के नाम से जाना जाने लगा। इस तरह के रस्मुल ख़त में मोटे कागज़ पर उभरे हुए नुक्ते बने होते हैं। उभरे हुए होने की वजह से उन्हें उंगलियों से छूकर पढ़ा जा सकता है। ये लिखावट छह नुक्तों पर मुश्तमिल होती है। ब्रेल रस्मुल ख़त में काफ़ी तब्दीलियाँ हुई हैं। इनकी वजह से ब्रेल के ज़रिए पढ़ना, लिखना और भी आसान हो गया है। ब्रेल रस्मुल ख़त अब कंप्यूटर के ज़रिए भी लिखी जा सकती है। बच्चे हकीकी ब्रेल रस्मुल ख़त यानी लिखावट को देखेंगे तो उसे बेहतर तरीके से समझ सकेंगे। इसी के साथ चौबीस असबाक की किताब Aas Pass का तेरहवां सबक अपने एहसासात में शरीक करना यहीं ख़त्म होता है। सौती ताउन तलत खान।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक। तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.